नमस्कारम। इस वीडियो में हम बात करेंगे बाह्य प्राणायाम के ऊपर से बाह्य प्राणायाम करने की विधि और इसके लाभ के बारे में। ब्रह्मचर्य के लिए बाह्य प्राणायाम एक अद्भुत सा प्राणायाम है और इसके अद्भुत फायदे हैं। बाह्य प्राणायाम से वीर्य को ऊर्ध्वगामी बनाने में बड़ी ही सहायता प्रदान होती है और इसे अगर आप करने वाले हो तो इसे किसी के गाइडेंस के साथ ही करें या फिर इसका यूट्यूब पर गाइडेंस वीडियो देखकर ही इस प्राणायाम को आप परफॉर्म कीजिएगा। तो अभी हम जानते हैं बाह्य प्राणायाम को कैसे करना है। सबसे पहले खुले स्थान पर आसन बिछाकर पद्मासन या सुखासन में बैठ जाए। शरीर को सीधा रखकर सांस शरीर से पूरी तरह से बाहर निकाल दे। अब सांस को बाहर ही आपको रोक कर रखना है और इसी अवस्था में तीन तरह के बंध लगेंगे, जिसमें पहला जालंधर बंध, दूसरा उड्डियान बंध, तीसरा मूल बंध। जालंधर बंध सिर को झुकाकर chin को छाती को स्पर्श करे, इससे जालंधर बंध लगेगा। फिर उड्डियान बंध पेट को पूरी तरह अंदर पीठ की ओर खींच ले व मूल बंध लगाने के लिए नाभि से नीचे वाले भाग को खींच कर रखे। इसके बाद तीनों बंध लगाने के बाद जितना हो सके उतना संभवतः आप उतनी देर तक सांस को बाहर ही रोक कर रखें। फिर जब सांस लेनी हो तब तीनों बंधों को हटाते हुए धीरे धीरे श्वास ले। अब यही प्रक्रिया फिर से दोहराए। इस दौरान ध्यान रहे, यह प्राणायाम करने से पहले दैनिक क्रिया से निपट कर खाली पेट ही करें। शुरुआत में इस प्राणायाम को तीन से चार बार ही अभ्यास करें। फिर जैसे जैसे आप इसका अभ्यास करते जाओगे वैसे वैसे समय के साथ इस प्राणायाम का अभ्यास भी आप बढ़ा सकते। अब जानते हैं कि इस प्राणायाम से हमें कौन से लाभ प्राप्त होते। देखो, वैसे तो इस प्राणायाम के कई सारे लाभ हैं, लेकिन आपको इनमें से कुछ ही लाभों के बारे में मैं बताऊंगा। इस प्राणायाम का अभ्यास करने से पेट के कई सारे रोग समाप्त हो जाते हैं। पेट के रोगों से कई सारे और रोगों का कारण बन सकते हैं। पेट के कुछ आम रोग हैं एसिडिटी, जी मचलना और अल्सर। इन सभी रोगों से निजात पाई जा सकती है। मन और मस्तिष्क की एकाग्रता को ये प्राणायाम बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, क्योंकि मन और मस्तिष्क का एकाग्र होना भी बड़ा मुश्किल काम है, पर ये नामुमकिन नहीं है। एकाग्र को बढ़ाने के लिए ये प्राणायाम आप रेगुलरली करो। शुगर की बीमारी में आपको ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इस प्राणायाम के नियमित अभ्यास से जो पौरुष ग्रंथि होती है उसकी समस्या सारी दूर हो जाती है। मनुष्य के शरीर में पुरुष ग्रंथि या प्रोटेश ग्रंथि ही एकमात्र अंग है जिसे पुरुषार्थ का प्रतीक माना जाता है, क्योंकि पुरुष की परम श्रेष्ठ धातु शुक्र या वीर पुरुष ग्रंथि में ही बनती है। इसके नियमित अभ्यास से मूत्र मार्ग से संबंधित सारे रोग समाप्त हो जाते हैं। मूत्र पथ का संक्रमण, यूटीआई एक बैक्टीरिया जन्य संक्रमण है जो मूत्र पथ के एक हिस्से को संक्रमित करता है। जब यह मूत्र पथ निचले हिस्से को प्रभावित करता है तो इससे सामान्य मूत्राशय रोग मूत्राशय का संक्रमण इसे कहा जाता है।
वीर्य को ऊर्ध्व गति करके स्वप्न दोष या शीघ्रपतन आदि धातु विकारों की निवृत्ति ये प्राणायाम करता है। ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है इसलिए ब्रह्मचर्य में। इसलिए ब्रह्मचर्य में जो योगी रहते हैं वो बाह्य प्राणायाम बहुत देर तक करते हैं, लेकिन उनका अभ्यास करते हैं, वो शुरुआत ही में ही बहुत ज़्यादा नहीं कर देते हैं। इसे धीरे धीरे से आपको शुरुआत करनी है और इसका अभ्यास दिन प्रतिदिन आपको बढ़ाते जाना है। जो भी अभी मैंने आपको प्राणायाम बताया है, बाह्य प्राणायाम, वो आप किसी गाइडेंस के साथ ही कीजिएगा, विदाउट गाइडेंस आप इसका प्रयास मत कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही नाजुक प्राणायाम है और इससे हमारे प्राणों के साथ भी छेड़छाड़ हो सकती है। तो अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकॉन को ज़रूर ऑन कर दीजिएगा। हरिओम तत्सत।